दशमलव संख्या का विस्तारित रूप। संख्या 328 का विस्तारित रूप होगा 328 बराबर 300 धन 20 धन 8 बराबर तीन गुणित सौ धन दो गुणित दस धन आठ गुणित एक बराबर तीन गुणित दस की घात दो धन दो गुणित दस की घात एक धन आठ गुणित दस की घात शून्य। इसी तरह चार हजार एक सौ अंठावन बराबर चार गुणित एक हजार धन एक गुणित सौ धन पाँच गुणित दस धन आठ गुणित एक बराबर चार गुणित दस की घात तीन धन एक गुणित दस की घात दो धन पाँच गुणित दस की घात एक धन आठ गुणित दस की घात शून्य। इस तरह हम संख्या एक सौ बत्तीस दशमलव दो आठ को घातांक के विस्तारित रूप में लिखें तो एक सौ बत्तीस दशमलव दो आठ बराबर एक गुणित सौ धन तीन गुणित दस धन दो गुणित दस की घात शून्य धन दो गुणित एक बटे दस धन आठ गुणित एक बटे सौ बराबर एक गुणित दस की घात दो धन तीन गुणित दस की घात एक धन दो गुणित दस की घात शून्य धन दो गुणित दस की घात ऋण एक धन आठ गुणित दस की घात ऋण दो होगा। करके देखें। इन संख्याओं को घातांक के विस्तारित रूप में लिखिए। पहला पंद्रह दशमलव एक, दूसरा पाँच सौ बारह दशमलव दो तीन, तीसरा पाँच सौ सैंतीस दशमलव दो शून्य चार, चौथा दो सौ पाँच दशमलव शून्य शून्य तीन। बहुत बड़ी संख्याओं और बहुत छोटी संख्याओं का मानक निरूपण। बड़ी संख्या जैसे सूर्य का व्यास लगभग 14 अरब मीटर है, जिसे मानक रूप में एक दशमलव चार गुणित दस की घात दस मीटर लिखते हैं। यहाँ संख्या 10 की घात में आएगी। इसी प्रकार 6.2 गुणित दस की घात पाँच मीटर को सामान्य रूप में इस प्रकार से व्यक्त करेंगे। 6.2 गुणित एक लाख मीटर बराबर छः लाख बीस हजार मीटर। इसी प्रकार बहुत छोटी संख्याओं जैसे एक इलेक्ट्रॉन का आवेश शून्य दशमलव अठारह बार शून्य एक छः कूलाम होता है, तो हम इलेक्ट्रॉन के आवेश को घातांक के रूप में एक दशमलव छः गुणित दस की घात ऋण उन्नीस कूलाम लिखते हैं।
यहाँ हम संख्याओं को 10 के घात के रूप में लिखते हैं और इस तरह बड़ी और छोटी संख्याओं दोनों का मानक निरूपण करते हैं। बहुत बड़ी व बहुत छोटी संख्याओं के बीच तुलना। सूर्य व पृथ्वी के बीच की दूरी एक दशमलव चार नौ छः गुणित दस की घात ग्यारह मीटर है और पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी तीन दशमलव आठ चार गुणित दस की घात आठ मीटर है। जब सूर्य ग्रहण के दौरान चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच आ जाता है तो इस समय चंद्रमा और सूर्य के बीच की दूरी कितनी होगी? बराबर एक दशमलव चार नौ छः गुणित दस की घात ग्यारह ऋण तीन दशमलव आठ चार गुणित दस की घात आठ बराबर एक दशमलव चार नौ छः गुणित एक हज़ार गुणित दस की घात आठ ऋण तीन दशमलव आठ चार गुणित दस की घात आठ बराबर कोष्टक में एक हज़ार चार सौ छियानवे ऋण तीन दशमलव आठ चार गुणित दस की घात आठ मीटर बराबर एक हज़ार चार सौ बयानवे दशमलव एक छः गुणित दस की घात आठ मीटर।